सभी बच्चों को नमस्कार। आज बात हम करने जा रहे हैं, एक चैप्टर है Circle. चूँकि ये कंसेप्ट है तो कंसेप्ट तो हर बुक में होता है, तो इसमें हम Cengage Coordinate जो कि आई I T JEE के लिए लिखी गई है उसको कवर कर रहे हैं। R.D.Sharma जो कि जानते हैं क्लास एलेवेंथ की, और एन सी ई आर टी, मतलब कंसेप्ट सब में आने वाला है, इसलिए हम उसमें तीनों हेडिंग डाल दी हमने, Cengage Coordinate, R.D.Sharma and N C E R T। देखो Circle होता क्या है। अब आप कहेंगे तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं Circle क्या होता है, कोई नई चीज़ थोड़ी आप बता रहे हैं, हमें मालूम है। देखो ध्यान से, अगर आप एक पॉइंट को फिक्स कर दें, ठीक है, और एक इससे थोड़ी दूरी पर पॉइंट लें और इस पॉइंट की कुछ दूरी होगी, मान लीजिए दूरी ए है, ठीक है, इस पॉइंट को इस तरीके से मूव करो कि इस फिक्स पॉइंट से इसकी दूरी सेम रहे। ऐसे मूव करिए कि दूरी हमेशा सेम रहे। अब डायग्राम हम थोड़ा अच्छा नहीं बना पाते हैं, ये दूरी हमेशा ए रहे, नहीं मतलब है नहीं, ये अलग की बात है। आप ऐसे पहले बना लो Circle, हम बना नहीं पाते हैं अच्छा, ठीक है। ये फिक्स पॉइंट है और ये पॉइंट हम इधर उधर मूव करा रहे हैं, है ना। तो ये क्या बना, ये Circle बन गया। जो हमने मूव कराया उस पॉइंट का वो पाथ है। पाथ को हम मैथमेटिक्स की भाषा में कहते हैं लोकस, बिंदुपथ। तो आप कहेंगे Circle is the locus of the point, यानी इस पॉइंट का लोकस है, इस पॉइंट का बिंदुपथ है, whose distance from a fix point remains constant, जिसकी एक फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट रहती है। ये Circle होता है, ठीक है। यानी जो वृत्त है, हिंदी में आप जानते हैं, इतना तो आपको मालूम ही है, वृत्त है वो उस बिंदु का बिंदुपथ होता है जिसकी एक फिक्स बिंदु से दूरी हमेशा सेम होती है। फिक्स बिंदु को सेंटर कहते हैं, ठीक है, और इनके जो बीच की जो दूरी है जो कि सेम बता रहे हो, that is called radius of Circle, उसको हम रेडियस कहते हैं। तो उसको आर से डिनोट करिए या ए से करिए, वो अलग की बात है, ठीक है। तो ये तो हो गया Circle होता क्या है। अब भाई इसका इक्वेशन कैसे निकाला जाए, तो इक्वेशन में देखिए हमको दो चीज़ें चाहिए, चाहिए मतलब चाहिए, एक तो हमको Circle का सेंटर चाहिए, ठीक है, और दूसरा हमको Circle का रेडियस चाहिए। बस दो चीज़ें अगर हमको मालूम हो जाए तो हम इक्वेशन निकाल सकते हैं। अच्छा, जो आप पॉइंट को घुमा रहे हो ना, वो कहीं भी हो सकता है। जब कहीं भी होगा तो उसका कोऑर्डिनेट एक्स वाई माना जाएगा, ठीक है। तो हम इक्वेशन ऑफ Circle निकालने जा रहे हैं, वृत्त का समीकरण निकालने जा रहे हैं। तो इसमें कई केसेस लेंगे। पहला केस लेंगे हम कि जब उसका सेंटर जो है ना वो ओरिजिन हो, जीरो जीरो हो और रेडियस उसकी आर हो। रेडियस को हम ए से डिनोट करते हैं, चलेगा। बुक में देखें कहाँ से किया गया, ए से किया गया ज़्यादातर बुक्स में तो ए लिखते हैं, ऐसा कोई नियम नहीं है, आप मान कुछ भी सकते हैं। एक सेकंड जरा, थोड़ा सा, एक सेकंड, ठीक है, देखिए हमने कहा ये Circle है और ये इसका सेंटर है जीरो जीरो, तो एक्सिस पे ही बनाना बना दें हम। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये इसका सेंटर है और इसका कोऑर्डिनेट है जीरो जीरो। हमने कहा इसका रेडियस ए है, इसका इक्वेशन निकालो। तो उसके लिए हमको उस बिंदु को पकड़ना पड़ेगा जिसने Circle बनाया, जिसने दो जहां बनाया। वो कौन है? वो कोई भी पॉइंट हो सकता है जो इसके ऊपर चल रहा है। तो हमने एक जनरल पॉइंट उस पर मान लिया P। जब जनरल पॉइंट मानेंगे तो उसका कोऑर्डिनेट क्या मानेंगे? X कामा वाई। तो आपने कहा देखो भैया, O से P की जो दूरी है ना वो A है, बस आपका इक्वेशन निकल आया। यानी OP is equal to क्या है? A है। OP is the distance between two point, और डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट होता है वो होता है root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. तो ये हो जाएगा अंडर रूट। अब एक पॉइंट हो जाएगा एक्स वन वाई वन, एक हो जाएगा एक्स टू वाई टू, तो हो जाएगा एक्स माइनस जीरो का whole square plus y minus zero का whole square is equal to a. अब चूंकि ये रूट लगा है तो रूट को हटाने के लिए स्क्वायर कर दो, तो ये हो जाएगा x square plus y square is equal to a square. ये Circle का इक्वेशन है, ठीक है, जिसका सेंटर जीरो जीरो है और जिसका रेडियस ए है, ठीक है। ये तो पहला केस हो गया। अब दूसरा केस, सेंटर कहीं और भी हो सकता है। तो हमने कहा सेंटर जीरो जीरो के अलावा कुछ और है, तो एक और केस ले लेते हैं कि centre is h comma k, कुछ भी मान लो, जनरली एच कामा के मानते हैं इसलिए मैं मान रहा हूँ, आप अल्फा बीटा मान लो, जो आपको पसंद हो, जो तुमको हो पसंद हो वही बात कहेंगे। तो एच के को अल्फा बीटा को हो तो अल्फा बीटा कहेंगे। तो दूसरा केस हम लेके चल रहे हैं कि सेंटर जो Circle का है वो हमने कहा एच कामा के है और रेडियस उसकी ए है, ये हमने मान लिया। तो कहीं मान लो आप कोऑर्डिनेट सिस्टम ड्रा करो ना ड्रा करो, अंडरस्टूड है, ठीक है। ये एक Circle है, किसी भी कोऑर्डिनेट में हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, बनाने को आप चाहो बना लो तो ये पर्टिकुलर हो जाएगा। आपने फर्स्ट क्वाड्रेंट बनाया, कहीं भी हो सकता है वो, ठीक है। इसका सेंटर आपने क्या कहा, एच कामा के, रेडियस आपने ए कहा। तो रेडियस कर के लिए हमने क्या कहा, भाई कोई एक पॉइंट लेना पड़ेगा ना। इस Circle को जिस पॉइंट ने बनाया, जो पॉइंट घूम घूम के घूम घूम के घूम घूम के घूमता रहा, इस प्रकार से घूमता रहा कि सेंटर से उसकी दूरी हमेशा फिक्स रहे, तो जो घूम रहा था वो उसका पाथ था, वो उसका बिंदुपथ था, वो उसका लोकस था, तो उसको हमने P मान लिया। वो कहीं भी पॉइंट हो सकता है, और कहीं भी पॉइंट जब माना जाता है तो एक्स कामा वाई माना जाता है।
आपने जब स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन निकाला था तो आप वहाँ पर इक्वेशन एक्स कामा वाई के टर्म में लिखते थे, ठीक है, और जब आप उसको किसी पर्टिकुलर पॉइंट से पास कराते थे तो उस एक्स वाई की जगह उस वैल्यू को रख देते थे, ठीक है। तो अब आप कहेंगे भाई ये जो दूरी है ना ओपी, वो ए है, तो आपने कहा था कि ओपी की वैल्यू क्या है, ए है, और OP is what, OP is the distance between two point. लगा दीजिए formula, under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. तो ये हो जाएगा अंडर रूट, ये हो जाएगा एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू। तो x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to a. Square root हटाइए, स्क्वायरिंग कर दो, तो x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to a square. तो ये इक्वेशन ऑफ Circle है जिसका सेंटर एच कामा के है और जिसका रेडियस ए है, ठीक है। तो दो चीजें, यही दो फार्मूले हैं मेन, और फॉर्मेट होंगे, बहुत सारे फॉर्मेट होंगे। इसमें कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट्स हैं, उन्हें जरा समझ लीजिए। हमने क्या कहा, Circle को निकालने के लिए दो चीज़ें हमको चाहिए, हमको सेंटर चाहिए और हमको रेडियस चाहिए। उसको निकालने के लिए, समझने के लिए कुछ भी करना पड़ेगा, वो देखना, देखना पड़ेगा हमको। तो ज़रा कुछ स्पेशल केसेस देख लेते हैं और उन स्पेशल केसेस के बेस पे हम कुछ फार्मूले बनाने की कोशिश करते हैं। जो हम फार्मूले बनाने जा रहे हैं वे फार्मूले आप याद रखें ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है, उसका फंडा याद रखिए, क्योंकि हमको फार्मूले में दो मालूम होने चाहिए कि अगर सेंटर जीरो जीरो हो और सेंटर एच कामा के हो, बस दो फार्मूले से काम चल जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ स्पेशल केसेस हम लेके चल रहे हैं। जैसे हम ले रहे हैं, ओरिजिन वाला हो ही गया है, मान लेते हैं हम एक स्पेशल केसेस कुछ हैं, स्पेशल केसेस। ये दो केस तो हमने बता दिए आपको, वो केस ना कहिए उनको, दो फार्मूले हमने आपको बता दिए। एक केस यहां पर आ रहा है when Circle touches x axis. पहला केस हम ले रहे हैं when Circle touches x axis. अगर Circle एक्स एक्सिस को टच करे, अच्छा यहां पर Circle कौन, कौन सा लिया जा रहा है, जिसका सेंटर एच कामा के है और जिसका रेडियस ए है, ये लिया जा रहा है, ठीक है। तो सावधान, Circle अगर एक्स को टच करता है तो पहली बात तो ये ऐसे भी हो सकता है, ठीक है, Circle यहां भी टच कर सकता है, यहां भी टच कर सकता है, यहां भी टच कर सकता है।
कैसे डिसाइड करेंगे? सेंटर डिसाइड कर लेगा। अगर यहाँ टच करेगा तो इसका मतलब सेंटर फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, सेंटर सेकंड क्वाड्रेंट होगा तो यहाँ टच करेगा, सेंटर थर्ड में होगा तो यहाँ टच करेगा, सेंटर यहाँ होगा तो इधर टच करेगा। अंडरस्टूड है। अब अगर हम सेंटर एच कामा के मान लें और हम कहें इसका इक्वेशन निकालो, तो आप कहेंगे भाई इक्वेशन होता है x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to a square, radius चाहिए। क्या आप रेडियस निकाल सकते हैं? नहीं दिया है, हमने केवल सेंटर दिया है, ए हमने मान लिया, अलग की बात है, यहाँ पर हम नहीं मान रहे हैं। क्या रेडियस आप ए मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ए मान लोगे और फार्मूला लिखोगे x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to a square, ये तो वो पहले वाला फार्मूला हो जाएगा, फिर स्पेशल केस का आएगा। जरा सावधान, क्या मैं इसको रेडियस कह सकता हूं ए? तो आप कहेंगे कह सकते हैं। क्या इसकी वैल्यू आप निकाल सकते हैं? देखो साफ साफ दिखा दिख रहा है कि अगर सेंटर एच कामा के है तो यानी ये एच है और ये के है, ये के है, तो क्या मैं कह सकता हूं कि इसका जो रेडियस है एक्चुअली में के है? नहीं कह सकता हूं। बस ये इसीलिए हमने कंसेप्ट लिया। आप कहेंगे कह सकते हैं, अब कह सकते हैं तो लिख दो वैल्यू। तो इक्वेशन क्या हो जाएगी? Equation of circle, equation of circle जो होगी वो क्या होगी? X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to a क्या है यहाँ पर? के स्क्वायर होगा। चूंकि यहां से जब स्क्वायर खुलेगा तो ये के स्क्वायर इसको कैंसिल कर सकता है, इसलिए ऐसा करो इस ब्रैकेट को खोल ही दो। <clears throat> तो इसको खोलोगे तो क्या आएगा? X square plus h square minus two h x plus y square plus k square minus two k y, और इस के स्क्वायर को इधर ले आओ, is equal to zero. K square k square cut गया, तो इसको जरा अमेंडमेंट कर दो, x square plus y square minus two h x minus two k y plus h square is equal to zero. ये उस Circle का इक्वेशन है जिसका सेंटर एच कामा के है और जो एक्स एक्सिस को टच करता है, टच करता है, यानी कि एक्स एक्सिस की टेंजेंट है। <clears throat> अब जरा समझिएगा, इस फार्मूले को याद कर लेते हो अच्छी बात है, लेकिन ना ही याद करो बेहतर होगा। आप इसको केवल ये याद कर लो, ये समझ लो कि यहाँ रेडियस के के बराबर है और यहाँ वैल्यू रख दीजिएगा, रेस्ट कैलकुलेशन एक सेकंड में हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद मान लेते हैं नेक्स्ट केस कि circle touches y axis, circle y axis को टच कर रहा है, एक्स को नहीं टच कर रहा है, वाई को टच कर रहा है, दोनों को टच कर सकता है, वो, वो बात की बात है। Circle टचेस वाई एक्सिस, तो दूसरा केस हम लेके चल रहे हैं कि when circle touches y axis, तो अगर वाई एक्सिस को ये टच करेगा तो कुछ नया ही बना दे, पुराना नहीं ठीक रहेगा। तो कुछ ऐसा Circle हम कह सकते हैं, ये y को टच कर रहा है, x कहीं भी हो सकता है, x को भी कर सकता है, वो बात की बात है, ठीक है। ये x axis है, ये y axis है और सेंटर है h कामा k। तो इक्वेशन तो मुझे मालूम है x minus h whole square plus y minus k whole square, लेकिन रेडियस क्या निकाल सकते हैं आप? ज़रा ध्यान से समझिएगा। अगर हम एक्चुअली इस सेंटर की तरफ पहुंचना चाहते हैं तो यहाँ से ये h जाएंगे और यहाँ से ऊपर k जाएंगे, यानी ये h होगा कि नहीं होगा, यही रेडियस है कि नहीं है, हो गया। यानी जो रेडियस है उसकी जगह क्या रखोगे, h। तो जब हम इक्वेशन इसका निकालेंगे तो क्या आएगा, x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to a square क्या बन जाएगा, h square. अब चूंकि यहाँ से जो h square खुलेगा इस h square को कैंसिल कर सकता है, इसलिए ब्रैकेट को ओपन कर दीजिए। तो x square plus h square minus two h x plus y square plus k square minus two k y is equal to h square, तो माइनस एच स्क्वायर बराबर जीरो, ये कट गया। तो ये आ गया x square plus y square minus two h x, two h x minus two k y plus k square is equal to zero. अब अगर आप इसको याद रख सकते हैं तो याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बेहतर ये होगा कि इसका फंडा समझ लीजिएगा कि ये दिया क्या है, ठीक है। इसके बाद कह रहे हैं कि अगर Circle टचेज बोथ एक्सिस, अगर Circle बोथ एक्सिस को टच कर रहा है तब क्या होगा। देखो ध्यान से, यहाँ तो एक्स को टच कर रहा था, फिर वाई को टच किया। अब कहते हैं कि Circle टचेज बोथ एक्सिस। थोड़ा सा इसको जब लिखिए तो जब ड्राई हो जाता है तो रब करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। खैर देखो ध्यान से, थर्ड केस हम ले रहे हैं कि Circle touches both the axis, both the axis, centre H comma K है, रेडियस ए है। अब क्या हमको मिलेगा, क्या हमको मालूम है, हमको कुछ नहीं मालूम। हम एक Circle बना देते हैं और इसको एक्स को भी टच करा देते हैं और वाई को भी टच करा देते हैं, और यहां कहीं सेंटर है। क्या मैं कह सकता हूं कि ये वाली जो दूरी है और ये वाली जो दूरी है सेम है? कह सकता हूं ना, यानी ये भी रेडियस ये भी रेडियस है, यानी ये दूरी भी ए है, ये दूरी भी ए है, तो क्या Coordinate ए कामा ए नहीं हो जाएगा जो कि एच कामा के आप बोल रहे हो? हो जाएगा ना। हो गया इक्वेशन, सेंटर मालूम, रेडियस मालूम, इक्वेशन निकालो तो x minus H यानी x minus ए का whole square plus y minus a का whole square is equal to a square. अब ब्रैकेट खोल दो उठा करके, x square plus a square minus two a x plus y square plus a square minus two a y minus a square is equal to zero, ये कट गया। अब इसको थोड़ा लिख दो, x square plus y square minus two a x minus two a y plus ए स्क्वायर बराबर जीरो। तो ये Circle का इक्वेशन है जो दोनों एक्सिस को टच कर रहा था, ठीक है। अब कह रहे हैं कि मान लीजिए Circle, एक और कॉन्सेप्ट लेते हैं, ये स्पेशल केसेस हैं वही कि आपको कोऑर्डिनेट सिस्टम का ज्ञान है कि नहीं ज्ञान है। नहीं, वो तो ज्ञान होगा ही होगा भाई, आप ज्ञाता हैं, कोऑर्डिनेट पढ़ रहे हैं, लेकिन ये, ये जानना चाहते हैं कि आपको अगर कोऑर्डिनेट का ज्ञान है तो आप सेंटर और रेडियस निकाल लेंगे देख करके, ठीक है। नेक्स्ट केस है केस नंबर फोर शायद है ना। ये कह रहे हैं कि when Circle passes through origin and centre is on x axis, Circle passes through origin, passes through origin and centre is on x axis. Centre H comma K है और रेडियस ए है, लेकिन ये पहचानना पड़ेगा कि भाई क्या सेंटर को रेडियस के टर्म में कुछ रिलेशन आ रहा नहीं आ रहा है। देखो Circle है कैसा, ये Circle है जिसका सेंटर एक्स एक्सिस पर है और वो ओरिजिन से पास हो रहा है, यानी कि ये ओरिजिन से पास हो रहा है। तो देखो ओरिजिन से पास हो रहा है जीरो कामा जीरो से, ठीक, और इसका सेंटर एक्स एक्सिस पे, जरा सावधान, अगर एक्स एक्सिस पे सेंटर लोगे तो यहाँ पर वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा, ठीक है। क्या यहाँ से यहाँ की दूरी को आप रेडियस कह सकते हैं? कह सकते हैं ना। और तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, ए कामा जीरो नहीं हो जाएगा। तो अगर ये ओरिजिन है, ये सेंटर है ओ डैश, तो सेंटर ए कामा जीरो नहीं हो गया। अब आप कहेंगे हम एच कामा जीरो करेंगे, कर दो H comma zero, H comma zero करोगे तो रेडियस एच हो जाएगी, क्या दिक्कत है, बात तो वही है ना। तो आपको सेंटर मालूम हो गया एच कामा के, एच आपका ए है, के आपका जीरो है और रेडियस मालूम हो गई। तो इक्वेशन क्या हो जाएगा, x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to R square. खोल दो ब्रैकेट इसको, x square plus a square minus two a x plus y square is equal to A square, ये ए स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो x square plus y square minus two a x बराबर जीरो। तो ये हो गया कि जब सेंटर से होकर के Circle पास हो रहा है और रेट जो सॉरी Circle सेंटर से होकर पास हो रहा है ओरिजिन से, और सेंटर उसका एक्स एक्सिस पर है। अब अगला केस है कि जो पांचवा केस है कि Circle passes through origin and centre is on y axis, centre उसका मान लिया वाई एक्सिस पर हो, तो Circle कैसा बनेगा जरा देखिए ध्यान से।
जो खानदानी रईस थे जो वो रखते हैं नर्म मिजाज अपना, तुम्हारी सूरत बता रही है। अब देखो, अगर y axis पर आप सेंटर लेते हैं तो पहली बात तो आप जानते हैं y axis पर x coordinate zero होता है, तो क्या आप यहां से यहां की दूरी को रेडियस कह सकते हैं? तो अगर रेडियस a है तो इसका कोऑर्डिनेट जीरो कामा ए हो सकता है। अब आपको सेंटर मालूम हो गया, अब आपको रेडियस मालूम हो गई, तो हमने क्या कहा, अगर Circle का रेडियस मालूम है, Circle का सेंटर मालूम है, तो Circle का इक्वेशन निकाला जा सकता है। निकाल दो इक्वेशन ऑफ Circle, क्या हो जाएगा, x minus zero whole square plus y minus a whole square is equal to radius का स्क्वायर। खोल दो इसको, ये तो ऐसे ही रहेगा, ये आएगा y square plus a square minus two a y बराबर ए स्क्वायर कट जाएगा, तो आएगा x square plus y square minus two a y बराबर जीरो। तो ये Circle का फंडामेंटल है, कंसेप्ट है, फंडामेंटल है, ठीक है। एक्सरसाइज इसके आगे बहुत सारे और भी उसके फॉर्मेट हैं, वो बताए जाएंगे। तब तक नमस्कार।